हाय स्टूडेंट्स, अब हम अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं और टॉपिक का नाम है special methods of plant reproduction. देखो, हमने एंजियोस्पर्म प्लांट के अंदर पूरे ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को समझा है। अब ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का रिप्रोडक्शन है। अल्टीमेटली इसमें भी हम कह सकते हैं एक प्लांट से उसके यंग वन बनते हैं, बट यहाँ पर बनने के तरीके कुछ अलग हैं, जिसमें से कुछ के तो हमने पहले भी थोड़ा डिस्कशन किया है, जैसे माइक्रो प्रोपोगेशन और वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में। लेकिन हमारे लिए ये दो इम्पॉर्टेंट टर्म्स हैं, इन्हें हमें अच्छे समझना है, जिन्हें हमें बहुत अच्छे समझना है। एक है Apomixis और एगेमोस्पर्मी। अल्टीमेटली Apomixis और एगेमोस्पर्मी एक ही चीज़ है, बट अलग-अलग नाम इसके दे रखे हैं। तो हम लोगों का मेन जो फोकस रहेगा Apomixis पे रहेगा। ये देखो, ये एक स्पेशल टाइप का रिप्रोडक्शन क्यों है? देखो, बेसिकली हमने पूरे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को जब स्टडी किया ना, हमने क्या सीखा? हमने यही सीखा ना कि मदर जो सेल होती है उसमें मियोसिस होता है। तो हमने ये सीखा कि भाई रिप्रोडक्शन के प्रोसेस में एक ये डिवीज़न हमें देखने को मिलेगा। फिर हमने ये भी सीखा कि जो हमारे गैमेट्स बनते हैं उसमें फ्यूज़न होना ज़रूरी है, तभी हमारा क्या बनेगा, एम्ब्रियो या जाइगोट, और जाइगोट से क्या बनेगा, एम्ब्रियो। ये चीज़ें हमने सीखी है हमारे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर कि भाई एमएमसी में हमारा मियोसिस होना बहुत ज़रूरी है और गैमेट के फॉर्मेशन के बाद फ्यूज़न होना बहुत ज़रूरी है, जिसे अपन फर्टिलाइजेशन कहते हैं, तभी जाकर हमारा एम्ब्रियो बनेगा और नए प्लांटलेट या नए यंग वंस को डेवलप करेगा। ये हमारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की डिफाइन है। बट Apomixis इन दोनों को फेवर नहीं करती है। ये कहती है कि भाई ना तो मियोसिस करवाएँगे ना ही फ्यूज़न करवाएँगे, लेकिन रिजल्ट में वही रिजल्ट देंगे जो आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कह देता है। It's mean Apomixis क्या होगी कि ना तो एमएमसी करने की मियोसिस करने की ज़रूरत है, ना फ्यूज़न करने की ज़रूरत है, और अल्टीमेटली आपका जो टारगेट है एम्ब्रियो वो आपको मिल जाएगा। यही है Apomixis, यही है इसका बेसिक डिफाइन जिसे आप अपने माइंड में रखो। हम इसको स्पेशल इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि एम्ब्रियो तो हमें मिल रहा है, लेकिन ना हम मियोसिस करवाएँगे ना हम फ्यूज़न करवाएँगे, फिर भी हमें एम्ब्रियो बन रहा है। तो ये कैसे मिल रहा है, यही एक इंटरेस्टिंग हमारा पॉइंट रहेगा। That's why हमने इसको स्पेशल नाम दिया है Apomixis. तो इसके डिफाइन आप, आप लोग, आप लोगों को क्लियर हो जाएगी। एपो मीन्स मानना है विथआउट और मिक्सिस मतलब मानना है मिक्सिंग, कि बिना मिक्सिंग के ही, देखो मिक्सिंग का मतलब क्या हो गया, फ्यूज़न। गैमेट का बिना फ्यूज़न के ही अगर आपको एम्ब्रियो मिल रहा है ना, it's mean वो हमारा नॉर्मल टाइप का रिप्रोडक्शन नहीं है, वो हमारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं है, वो एक क्या है, Apomixis का टाइप है। तो ये एक विंकलर हमारे साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये टर्म दी थी। तो बेसिकली इसकी डिफाइन क्या है, ये इसकी बेसिक डिफाइन है, a method in which meiosis and fertilization not occur. तो ये आपको इसकी डिफाइन समझनी है। एक ऐसा प्रोसेस जिसके अंदर ना तो अर्धसूत्री विभाजन करेंगे ना ही निषेचन करेंगे, लेकिन फिर भी हमें क्या मिल जाएगा, एम्ब्रियो। और ये एक, एक तरीके से हम कह सकते हैं ये एक, एक तरह से ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही है। लेकिन फिर ये इतना अलग क्यों है, तो इसको और अपन डिटेल में पढ़ेंगे तो मे भी आपको समझ आए। हम कह सकते हैं ये अल्टीमेटली प्लांट के ही कोई पार्ट से अगर हमारा एम्ब्रियो बन रहा है, क्योंकि फ्यूज़न तो हो ही नहीं रहा, तो हम कह सकते हैं कि ये भी वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की तरह भी दिखता है, लेकिन इन सब में भी ये अपनी अलग आइडेंटिटी लेकर बैठा है, तो क्यों, उसी को हम डिस्कस करेंगे। तो आपको सबसे पहले इसकी डिफाइन समझनी है। एक ऐसा प्रोसेस जिसके अंदर ना तो मियोसिस होगा ना फर्टिलाइजेशन होगा, फिर भी आपको क्या मिलेगा, एम्ब्रियो। और ये हम ये कह सकते हैं ऐसा लगता है कि ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की मिमिक्री करता है, बट अल्टीमेटली ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, ये ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तरह ही होता है। कुछ साइंटिस्ट मानते हैं कि Apomixis के लिए आप एगैमोस्पर्मी वर्ड भी यूज़ कर सकते हो, अनिषेक बीजता। देखो नाम से समझ आ रहा है कि बीज का फॉर्मेशन, सीड का फॉर्मेशन तो हो रहा है, लेकिन हम कह सकते हैं यहाँ पर फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। अब हम Apomixis के टाइप्स को लेकर बात करते हैं। देखो अलग-अलग टाइम पीरियड में अलग-अलग साइंटिस्ट ने Apomixis के टाइप को डिफाइन किया है। तो जो बेसिक डिफाइन सबसे पहले टाइप्स रखे गए थे वो क्या रखे गए थे, स्पोरोफाइटिक Apomixis और गैमेटोफाइटिक Apomixis. हिंदी में बात करें तो हिंदी में बात करें तो बीजाणुद्भिद हमारा अनिषेक जनन और हमारा युग्मोद्भिद। देखो अगर आपको सबसे पहले ये क्लियर हो जाए कि स्पोरोफाइटिक गैमेटोफाइटिक क्या होता है तो ये अपने आप डिफाइन समझ आ जाएगी। देखो मैंने आपको कई बार बोला है जिस सेल के अंदर क्रोमोसोम के नंबर अपन कहते हैं डिप्लोइड कंडीशन में होते हैं, टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, ऐसी फेज को अपन स्पोरोफाइटिक कहते हैं। और जिस फेज के अंदर, जिस सेल के अंदर क्रोमोसोम के नंबर अपन कह सकते हैं एन कंडीशन में है या ओनली वन सेट प्रेजेंट है या हैप्लोइड कंडीशन है, उसे अपन गैमेटोफाइटिक कहते हैं। तो ये जो फेज है ये स्पोरोफाइटिक की होती है और ये जो फेज है गैमेटोफाइटिक की होती है। और लास्ट क्लास में मैंने जब आपको अल्टरनेशन जनरेशन करवाया था तो मैंने आपको बताया था कि जो हमारा एंजियोस्पर्म प्लांट होता है वो डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल वाला होता है, जिसमें जो डोमिनेट जो फेज होती है स्पोरोफाइटिक की होती है और जो हमारे अपन कह सकते हैं इंडिपेंडेंट जो फेज होती है वो हमारी गैमेटोफाइटिक होती है। तो सबसे पहले आपको अपने माइंड में ये क्लियर कर लेना है कि भाई हमने इस पूरे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कौन कौन सी सेल के लिए ये बोला है कि वो टू एन है और कौन कौन सी सेल के लिए बोला वो एन है। जब तक आपको ये क्लियर नहीं होगा कि कौन सी टू एन सेल होती है कौन सी एन सेल होती है, तब तक आपको Apomixis इतनी अच्छे से क्लियर नहीं होगी। वैसे भी प्रीवियस क्लासेस में हमने बहुत अच्छे से बात की है कि भाई प्लांट के कौन कौन सी सेल है जो हमारे अपन बात कर, कर चुके हैं एंड्रोसियम गाइनोसियम के अंदर जो टू एन सेल है और कौन कौन सी एन है और एन सेल बनती कैसे और वापस एन से टू एन कैसे बनती है, ये पूरा प्रोसेस हमें ध्यान से समझना पड़ेगा, तब तब हमारे लिए डिफाइन बहुत ईजी हो जाएगी। तो चलो let's start.
देखो स्पोरोफाइटिक Apomixis क्या कहती है, इसी का दूसरा नाम है एडेंटिव एम्ब्रियोनी। इसको अपन अपस्थानिक भ्रूणता या बीजाणुद्भुत असंगजनन कहते हैं। अब देखो सिंपल सा नाम है, नाम से समझ आ रहा है Apomixis तो है। Apomixis क्या कहती है कि भाई ना तो मियोसिस करवाओ ना फर्टिलाइजेशन करवाओ, लेकिन रिजल्ट में आपको क्या मिलना चाहिए, एम्ब्रियो मिलना चाहिए। स्पोरोफाइटिक का क्या मतलब हो गया, स्पोरोफाइटिक मतलब कोई टू एन सेल से हमें एम्ब्रियो मिल रहा है, तो वही आपको समझना है। The formation of embryo take place from any diploid cell of nucellus integument. Important बात कि अगर आपकी जो हमारा बीजांड का होता है ओव्यूल का सेंटर सेल, जो मास ऑफ सेल्स होती हैं जिन्हें न्यूसिलस कहते हैं, और इंटेगुमेंट जो अध्यावरण होता है ओव्यूल का, वो टू एन सेल ही होती है। उन टू एन सेल से अगर आपको एम्ब्रियो मिल रहा है तो और अपन ऐसी कंडीशन में Apomixis को क्या बोलेंगे, स्पोरोफाइटिक। तो जब टू एन से हमें क्या मिल रहा है एम्ब्रियो, तो एम्ब्रियो भी क्या होगा, टू एन कंडीशन वाला होगा, ना तो मियोसिस करवाया ना फर्टिलाइजेशन करवाया और अल्टीमेटली रिजल्ट में एम्ब्रियो मिल गया, क्योंकि टू एन सेल से मिल रहा था इसलिए नाम क्या हो गया स्पोरोफाइटिक। बस ध्यान में रखना इसमें एम्ब्रियो सेक इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, कोई भी न्यूसिलस की सेल कोई भी इंटेगुमेंट की सेल ही क्या बना देती है आगे चलकर एम्ब्रियो। ये बहुत अजीबो गरीब ये Apomixis है थोड़ा, इसलिए इसको स्पेशल कैटेगरी में रखा गया है कि हमने एक तो कितना लंबा प्रोसेस सीखा है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, और यहाँ पर तो भाई सिर्फ एक सेल आगे चलकर एम्ब्रियो बना रही है, तो इसलिए थोड़ा सा स्पेशल है। गैमेटोफाइटिक के अंदर देखो नाम से समझ आ रहा है कि फॉर्मेशन तो होगा एम्ब्रियो का, लेकिन कौन से सेल से होगा, हैप्लोइड सेल से होगा। तो डिफरेंस समझ आ गया, इसमें टू एन सेल होनी चाहिए और इसमें एन सेल है। टू एन से अगर बन रहा है तो स्पोरोफाइटिक, और अगर एन से बन रहा है तो गैमेटोफाइटिक। अब गैमेटोफाइटिक Apomixis के भी दो टाइप हैं। तो गैमेटोफाइटिक जो Apomixis उसके टू टाइप्स होते हैं, पार्थेनोजेनेसिस और एपोगैमी। हिंदी में बात करें तो अनिषेक जनन और अपयुग्मन। अब इस दोनों में फ़र्क क्या है, देखो सेल तो एन कंडीशन ही होगी, तो क्लियर रखना है, और एम्ब्रियो बनेगा, लेकिन वो एन कंडीशन वाली सेल कौन सी है। अगर हम ये कहें कि एम्ब्रियो का डेवलपमेंट एग सेल से ही हो रहा है, लेकिन उस एग सेल में क्या नहीं हो रहा, फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा, मतलब निषेचन नहीं हो रहा, मतलब वो एग अंडा कैसा है, अनिषेचित अंडा है। तो it's mean अगर अनफर्टिलाइज एग से ही डायरेक्ट ही एम्ब्रियो बन रहा है, it's mean वो एन है, तो एग सेल एन होती है तो बनने वाला एम्ब्रियो भी एन होगा। It's mean ये कंडीशन कौन सी होगी, गैमेटोफाइटिक Apomixis. लेकिन इसके लिए अलग से नाम आप सबको ध्यान में रखना है, पार्थेनोजेनेसिस। हम एनिमल में भी पढ़ते हैं, हनी बी का एग्जाम्पल बहुत अच्छा है इसके लिए। अनिषेक जनन के बिना निषेचन के ही संतति का उत्पन्न होना ही क्या कहलाता है, अनिषेक जनन या पार्थेनोजेनेसिस। फिर एपोगैमी इससे अलग क्यों है, तो एपोगैमी में एक तो इसकी डिफाइन, इसको समझने से पहले आपको ये समझना है कि भाई यहाँ पर अगर एग सेल नहीं है और एम्ब्रियो सैक की कोई और सेल, कोई और सेल मतलब एंटीपोडल सेल, सिनर्जिड सेल, वो आगे चलकर एम्ब्रियो बना रही हैं, तब ऐसे डेवलपमेंट को हम कहेंगे एपोगैमी, अपयुग्मन। Embryo is form from any haploid cell of embryo sac. Any haploid cell means except egg cell, कि एग सेल के अलावा एम्ब्रियो भ्रूण कोश के अंदर जो भी कोशिकाएँ होती हैं वो सारी एन होती हैं, उनमें से कोई भी अगर आगे चलकर एम्ब्रियो बना रहा है ना, तो आपको ऐसे के लिए इस ऐसे एम्ब्रियो के डेवलपमेंट को क्या मानना है, एपोगैमी। एपोगैमी की दूसरी डिफाइन को भी आपको समझना है। यहाँ पर अपन कहते हैं कि formation of sporophytic directly from the gametophytic without fertilization. कि यहाँ पर देखो स्पोरोफाइटिक मतलब टू एन कंडीशन वाला, और टू एन कंडीशन को एम्ब्रियो होता है, लेकिन यहाँ पर एम्ब्रियो का डेवलपमेंट भाई किससे हो रहा है, गैमेटोफाइटिक कंडीशन मतलब एन कंडीशन से हो रहा है। तो एन कंडीशन वाली हमारी गैमेटोफाइटिक से स्पोर एम्ब्रियो एक्चुअल में होना तो स्पोरोफाइटिक ही चाहिए ना कि टू एन वाला होता है, बट यहाँ पर कैसा हो रहा है एन, लेकिन इसको बोलेंगे तो अपन क्या स्पोरोफाइटिक, क्योंकि ये है क्या हमारा फ्यूजन के बाद बनता है, जनरली अपन यही पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि किसी हैप्लोइड से ही हमारा जो स्पोरोफाइटिक फेज है वो बन रही है, तो स्पोरोफाइटिक फेज भी कैसी होगी, एन होगी, लेकिन अपन यहाँ पर कहेंगे कि हम कह सकते हैं कि स्पोरोफाइटिक फेज का डेवलपमेंट किसी गैमेटोफाइटिक फेज से हो रहा है, लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा। It mean जैसा गैमेटोफाइटिक होगा वैसा स्पोरोफाइटिक होगा, एन है तो बनने वाला एम्ब्रियो भी कैसा होगा, एन होगा। तो इस डेवलपमेंट को या इस फर्टिलाइजेशन को हम क्या बोलेंगे, एपोगैमी। प्लीज इस डिफाइन को बहुत समझना। एपोगैमी का मतलब क्या है कि गैमेटोफाइट की फेज से या गैमेटोफाइटिक की सेल से आपको स्पोरोफाइटिक की सेल मिल रही है, लेकिन यहाँ पर जो एम्ब्रियो बन रहा है वो किसी हैप्लोइड सेल से बन रहा है, it's mean बनने वाला एम्ब्रियो भी कैसा होगा, एन होगा। तो एपोगैमी, पार्थेनोजेनेसिस, ये दोनों टाइप है गैमेटोफाइटिक के। याद क्या रखना है, एन कंडीशन वाली सेल से ही एन से एम्ब्रियो बन रहा है, that's why gametophytic. Two N cell वाली से अगर एम्ब्रियो बन रहा है स्पोरोफाइटिक। ये बहुत बेसिक सी डिफाइन है। इसी डिफाइन को अदर नेम से एक साइंटिस्ट अपन कह सकते हैं उन्होंने बताया था, महेश्वरी साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इन्हीं, इन्हीं डिफाइन को एक अलग तरीके से अलग नेमिंग देकर बताया है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, हम उनकी भी डिफाइन पढ़ लेते हैं, बट अल्टीमेटली Apomixis यही है। इतना अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया ना तो यही पूरी Apomixis है कि वही कब एन कब टू एन, दो ही कंडीशन है, या तो टू एन से टू एन बनेगा या एन से एन बनेगा, क्योंकि ना तो हमें मियोसिस पढ़ना है, ना हमें माइटोसिस सॉरी ना हमें फर्टिलाइजेशन करवाना है और एम्ब्रियो बन जाना है, तो वो पॉसिबिलिटी या तो एन सेल से हो रही है, टू एन सेल से हो रही है। तो नाम अलग अलग कर दिए गए हैं बट चीज़ एक ही है, Apomixis मतलब without meiosis, without fertilization we can get embryo. Okay, तो इसी बात को जो स्पोरोफाइटिक गैमेटोफाइट Apomixis हमने पढ़ी है, उसी को प्रोफेसर पंचानन महेश्वरी ने अलग तरीके से बताया है। नाम बदले गए हैं, चीज़ें वही हैं, एक है नॉन रिकरेंट और एक है रिकरेंट। और इसको हम अगर बात करें तो नॉन रिकरेंट को बोला जाता है अनावर्ती। मैं बोल रही हूँ बेसिक कॉन्सेप्ट वही है जो मैंने अभी आपसे बात कही है, लेकिन अलग अलग टाइम पीरियड में साइंटिस्ट ने थोड़ा सा अपन कह सकते हैं चेंज लाने की कोशिश की है, बट वो लोग भी इसी के फेवर में थे, ना तो मियोसिस करवाओगे ना ही फर्टिलाइजेशन होगा और एम्ब्रियो का डेवलपमेंट हो जाएगा। नो तो अपन बात करते हैं पहले नॉन रिकरेंट Apomixis की। देखो यहाँ पर ये क्या कह रहा है, the megaspore mother cell undergo the mitotic division and a haploid embryo sac is formed. The new embryo may then arise either from egg और from other other cell of the gametophytic. क्या मतलब हो गया कि जो एमएमसी होती है हमारी, एमएमसी होती है, उस एमएमसी में मियोसिस हो गया, लेकिन उसके इतना इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि हमारा जो फर्टिलाइजेशन करवाना है वो किसमें करवाना है, एम्ब्रियो सैक के अंदर। तो जो एम्ब्रियो सैक मिला वो एन ही है, मतलब ये तो हमारा बेसिक जो चलता है वैसा ही प्रोसेस है। लेकिन आगे देखो क्या हो गया, ये वैसा ही गैमेटोफाइटिक वाली कंडीशन जैसा ही हो गया है कि जो एन सेल है उस एम्ब्रियो सैक के अंदर या तो वो एग सेल से बनेगा एम्ब्रियो, या एग सेल के अलावा कोई भी जो एम्ब्रियो सैक की सेल होगी, एम्ब्रियो सैक हमारा कैसा है, हैप्लोइड एपोगैमी अभी हमने पढ़ा है उस जैसा है, तब उस Apomixis को अपन क्या कह रहे हैं, नॉन रिकरेंट। तो कुल मिलाकर जो नॉन रिकरेंट वाली डिफाइन है वो हमने जो पार्थेनोजेनेसिस और हैप्लोइड एपोगैमी की पढ़ी थी वही है कि भाई जो एम्ब्रियो सैक होता है, तो इसने थोड़ा सा और क्लियर कर दिया कि एमएमसी में मियोसिस के बाद जो एम्ब्रियो सैक बना है, जो एन कंडीशन का एम्ब्रियो सैक बना है, उसी एम्ब्रियो सैक के अंदर एग सेल या उसकी अदर सेल जो है बिना फ्यूज़न के, ध्यान सुनना, बिना फ्यूज़न के ही एम्ब्रियो का फॉर्मेशन कर रही है। इस कंडीशन को बोलेंगे नॉन रिकरेंट अनावर्ती Apomixis. रिकरेंट जस्ट इसकी अपोजिट वाली बात हो जाएगी कि इसके अंदर क्या होता है कि जो हमारा एम्ब्रियो सैक होता है वो हमारा किसी, अब यहाँ पर देखो क्या हुआ, एमएमसी से अपन पढ़ते हैं ना एम्ब्रियो सैक बनता है जो एन कंडीशन में, अब यहाँ पर बना लेकिन यहाँ पर अपन कह रहे हैं बिना मियोसिस के बन गया, तो जब बिना मियोसिस के बन जाएगा तो ये कैसा होगा, टू एन का होगा। तो जैसे ही मदर प्लांट के अंदर नंबर होंगे क्रोमोसोम के, वैसे ही एम्ब्रियो सैक के अंदर होंगे, क्योंकि इसके अंदर क्या नहीं होता, मियोसिस। तो महेश्वरी ने क्या किया, अगर एमएमसी में मियोसिस हो, मतलब एमएमसी में मियोसिस होकर जो एम्ब्रियो सैक बना, बट उस एम्ब्रियो सैक वाली सेल से ही डायरेक्ट एम्ब्रियो बन रहा है, तो तब तो आप उसे नॉन रिकरेंट बोलोगे। और अगर मियोसिस हो ही नहीं रहा और जो आपका एम्ब्रियो सैक बना है वो टू एन सेल वाला है, तब अपन कह रहे हैं तो उसे आप क्या बोलोगे, रिकरेंट। तो अब यहाँ पर कैसे इसकी भी दो, दो, दो टाइप हैं, एक है जनरेटिव एपोस्पोरी जिसे डिप्लोस्पोरी कह रहे हैं, एक है एपोस्पोरी या अपबीजाणुकता या सोमेटिक एपोस्पोरी। अब ये कह रहा है कि भाई जो आपका एम्ब्रियो सैक बना है ना टू एन सेल वाला, टू एन कंडीशन वाला। नॉर्मली एम्ब्रियो सेक कैसा होता है? एन कंडीशन का होता है, बट रिकरेंट Apomixis के अकॉर्डिंग अगर मियोसिस नहीं होता मदर सेल के अंदर तो एम्ब्रियो सेक हमारा टू एन होता है। अब यहाँ पर ये एम्ब्रियो सेक बना किससे? जरूरी नहीं होता कि हर बार हमारा एम्ब्रियो सेक एमएमसी से बने। Apomixis क्योंकि सब कुछ अलग बातें बोल रही है, सब कुछ अलग है, तो वही हमें सीखना है कि जब एम्ब्रियो सेक का फॉर्मेशन किसी भी आर्किस्पोरियल सेल से हो रहा है तो आर्किस्पोरियल सेल वही होती है जो आगे चल के एमएमसी बनाती है, तो ये टू एन ही होती है, तो टू एन से एम्ब्रियो सेक बन रहा है तो इसे अपन बोल रहे हैं जनरेटिव एपोस्पोरी और डिप्लोस्पोरी। दूसरी डिफाइन क्या हो जाएगी कि यहाँ पर अपन बोले embryo sac arise from the diploid cell nucellus और इंटेगुमेंट। तो ये डिफाइन भी देखो मैंने पहले ही कहा था, महेश्वरी ने कुछ अलग नहीं कहा है, जो हमने स्पोरोफाइटिक गैमेटोफाइटिक Apomixis को पढ़ा है उसी को दूसरे डिफाइन से जिसको एक्सप्लेन करने की ट्राई की, बट बात वही बोली है कि बस एम्ब्रियो सेक का जब फॉर्मेशन हम कहें किसी न्यूसिलस या इंटेगुमेंट की वाली सेल से हो रहा है, क्योंकि टू एन होती है तो एम्ब्रियो सेक भी कैसा होगा, टू एन होगा। तो यहाँ पर हम कहते हैं ऐसे डेवलपमेंट या फर्टिलाइजेशन को हम बोलेंगे एपोस्पोरी। तो फॉर्मेशन, अब देखो ध्यान सुनना, हम एम्ब्रियो सेक के डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं तो formation of the gametophytic directly from the sporophytic without fertilization. तो ये देखो ये हमारी कैसी कंडीशन है, टू एन वाली, मतलब स्पोरोफाइटिक है, और हमने इसके अंदर मियोसिस करवाया क्या, नहीं करवाया, और हमें क्या मिल गया, एम्ब्रियो सेक। और एम्ब्रियो सेक्स वही है ना, गैमेट ही है, गैमेट का फॉर्मेशन इसी के अंदर होता है, मतलब ये गैमेटोफाइटिक फेज होती है, एन होनी चाहिए। तो बन तो हम कह रहे हैं स्पोरोफाइटिक से गैमेटोफाइट फेज बन रही है, लेकिन नंबर ऑफ क्रोमोसोम की अगर बात करें तो क्रोमोसोम के नंबर इसके अंदर भी क्या है, नॉर्मल नहीं है ना, टू एन है तो टू एन से टू एन बन रहा है, लेकिन बोलने में क्या आएगा कि स्पोरोफाइटिक से गैमेटोफाइटिक फेज बन रही है, ऐसी कंडीशन को बोलेंगे एपोस्पोरी, क्योंकि इसके अंदर मियोसिस नहीं हो रहा। तो मियोसिस नहीं हो रहा, जैसी मदर सेल होगी वैसा ही क्या बनेगा, एम्ब्रियो सेक बनेगा। तो ये एपोस्पोरी की डिफाइन हो गई। तो देखो कंफ्यूज थोड़ा सा एक दो तीन बार आपको इसको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि वर्ड एक जैसे ही है, बट मैं बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपके सामने रखूं, बस इतना रखना है कि भाई एन से अगर एन बन रहा है, टू एन से अगर टू एन बन रहा है, तो टू एन से टू एन बन रहा है, तो यहाँ पर हमने कह दिया ना कि मियोसिस तो होना ही नहीं और एम्ब्रियो बन रहा है, तो यहाँ पर अपन कह रहे हैं कि भाई डिप्लॉइड डिप्लॉइड वाली कंडीशन हो गई, और ये वाली कौन सी कंडीशन हो गई, हैप्लॉइड हो गई। बस इतना क्लियर रख लो कि स्पोरोफाइटिक फेज कौन सी होती है और हमारी गैमेटोफाइटिक फेज कौन सी होती है। और वैसे भी आपको मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि हमारा जो एंजियोस्पर्म प्लांट होता है उसका जो मेन प्लांट होता है टू एन कंडीशन वाला होता है, मतलब स्पोरोफाइटिक फेज वाला होता है। और जो गैमेटोफाइटिक जो फेज होती है वो एमएमसी में मियोसिस होने के बाद जो गैमेट्स बनते हैं वो होती है। तो फेज हम किसे कह रहे हैं, किस सेल को हैप्लॉइड बोल रहे हैं, कब हैप्लोइड सेल बनती है, कब डिप्लोइड बनती है, कब मियोसिस होता है, कब नहीं होता है, कब फर्टिलाइजेशन होना चाहिए, क्यों नहीं हो रहा, क्यों वो एन रहा, क्यों वो टू एन रहा। अगर ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी तो डिफाइन बहुत ईजी लगेंगी, बट नाम आपको याद रखने पड़ेंगे। Apospory, apospory just opposite apogamy की, वहाँ पर हमने क्या बात की थी, स्पोरोफाइट के डेवलपमेंट की बात की थी, और यहाँ पर हम गैमेटोफाइट के डेवलपमेंट की बात करें किससे, स्पोरोफाइटिक से। लेकिन यहाँ पर क्या नहीं हो रहा, यहाँ पर मियोसिस नहीं हो रहा, वहाँ पर क्या नहीं हो रहा था, फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा था, तभी तो वो एन से एन था और ये टू एन से टू एन है। अब देखो ए, ए गैमोस्पोरी कुछ अलग नहीं है, Apomixis जैसी है कि भाई सीड का फॉर्मेशन कर रहे हो किसी भी डिप्लोइड सेल से, कि सीड का डेवलपमेंट तो हो रहा है लेकिन अपन कह रहे हैं किसी भी डिप्लोइड सेल से हो रहा है, फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है, तो अपन कह सकते हैं कि ये क्या है, ए गैमोस्पर्मी या Apomixis ही है। जैसे अपन एडेंटी एम्ब्रियोनी पढ़ा था, अपस्थानिक भ्रूणता हमने बताया था, न्यूसेलस इंटेगुमेंट वाली किसी भी सेल से अगर अपन को एम्ब्रियो मिल रहा है ना, उस कंडीशन को अपन क्या बोलते हैं, ए गैमोस्पर्मी स्पर्मी बोलते हैं। तो नाम अलग है भाई, चीज़ वही है कि बिना फर्टिलाइजेशन करने किए, बिना मियोसिस किए आपको अगर एम्ब्रियो मिल रहा है ना, it's mean Apomixis है। Apomixis का मतलब होता है कि मिक्सिंग नहीं करनी है आपको, लेकिन रिजल्ट में आपको एम्ब्रियो मिलना चाहिए। इसी को अपन एक अपन पूरे फ्लो चार्ट से देख लेते हैं। तो ये पूरी Apomixis है। अ, तो महेश्वरी के अकॉर्डिंग अपने देखा था रिकरेंट, नॉन रिकरेंट, अडेंटी एम्ब्रियोनी, इसको अलग से दिखा रखा है बट अलग से दिखाने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। अब रिकरेंट में हमने पढ़ना है टू एन वाली सेल से एम्ब्रियो को जो डेवलपमेंट हो रहा है, एट डिप्लोइड एम्ब्रियो जो बन रहा है वो अपन कह रहे हैं कि हमारे किसी भी सेल से बन रहा है। और यहाँ पर अगर अपन बोले नॉन रिकरेंट में एमएमसी में मियोसिस नहीं हुआ और हमारा अपन क्या मियो सॉरी मियोसिस होने के बाद जो एम्ब्रियो सैक बन रहा है ना, उससे हमारा एम्ब्रियो बन रहा है। और यहाँ पर अपने क्या बोला था कि टू एन सेल से बन रहा है, इसलिए अपने इसको क्या बोलना है, रिकरेंट Apomixis. और एडेंटिव में क्या आता है, न्यूसेलर इंटेगुमेंट्री से बनेगा, तो उसे अपन क्या बोलेंगे, एडेंटी एम्ब्रियोनी। देखो एडेंटी एम्ब्रियोनी हमारा Apomixis, एगेमोस्पर्मी, इसकी एपोस्पोरी, एपोगेमी, इनकी डिफाइन एक बार पढ़ लीजिएगा क्योंकि इतनी कंफ्यूजिंग नहीं है, नाम ही अलग है और कुछ नहीं अलग है, तो क्लियर कर लीजिएगा कि यहाँ पर हमारा जो एम्ब्रियो सैक था वो हमारा टू एन कंडीशन में है, तो एम्ब्रियो भी हमारा टू एन सेल वाला बना, और यहाँ पर हमारा एन कंडीशन में था तो इसलिए एम्ब्रियो भी एन कंडीशन बना। फिर रिकरेंट के हमने दो टाइप कर दिए थे, डिप्लोस्पोरी, एपोस्पोरी। और इसी प्रकार हमने नॉन रिकरेंट, क्योंकि हमने इसको बताया था गैमेटोफाइटिक जैसा ही है, तो पार्थेनोजेनेसिस और एपोगैमी, तो ये आपको अपने माइंड में रखना है कि ये Apomixis क्या सिखाती है। Apomixis बिल्कुल, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अगेंस्ट बात करती है कि ये कोई कंपलसरी नहीं होता कि हमेशा टू एन सेल वाला ही एम्ब्रियो हो, एम्ब्रियो आपका एन सेल वाला भी हो सकता है। और ज़रूरी नहीं होता कि जो आपका एम्ब्रियो बनाने वाली जो सेल वो हमेशा एन होगी, क्योंकि हमारे अकॉर्डिंग क्या है, गैमेट का फ्यूजन होता है तो गैमेट्स मतलब एन, ज़रूरी नहीं होता कि एम्ब्रियो बनाने वाली, एम्ब्रियो सैक बनाने वाली जो सेल होगी वो हमारी टू एन ही हो, वो एन भी हो सकती है। तो ये थोड़ा आपको माइंड में रखना है। अब Apomixis कहने को तो हमें थोड़ा पजल कर दिया इसने, Apomixis ने, बट फिर भी इसकी इंपॉर्टेंस है। इंपॉर्टेंस देखो क्या है।
क्योंकि अगर अपन कह रहे हैं ना तो मियोसिस हो रहा है ना फर्टिलाइजेशन हो रहा है और उसी सेल के किस कोई डिप्लॉइड सेल से डायरेक्ट ही बन रहा है, मतलब डायरेक्ट ही बन रहा है, किसी दूसरे का इन्वॉल्वमेंट है ही नहीं, तो बनने वाला जो प्रोजनी होगा बिल्कुल अपने पेरेंट्स जैसा, मतलब ऐसा बन के ऐसे क्लोन बन रहा है। ए सेक्सुअल जैसा ही तरीका है, क्योंकि बनने वाला जो यंग वंस, यंग वंस होते हैं वो बिल्कुल हमारे पेरेंट्स जैसे होंगे, क्योंकि वेरिएशन तो आ ही नहीं रहा, कोई आपको कोई किसी का कॉम्बिनेशन ले ही नहीं रहे, कोई मियोसिस करवा ही नहीं रहे, फर्टिलाइजेशन के दौरान दो अलग डिफरेंट गैमेट्स का इन्वॉल्वमेंट ही नहीं है, एक ही सेल से आगे चल के डायरेक्ट हम कह रहे हैं एम्ब्रियो बन रहा है, तो ये हम कह सकते हैं सिमिलर होता है। और प्लस कोई करेक्टर ऐसा है जो बहुत अच्छा है प्लांट का, तो ऑब्वियस सी बात है उस करेक्टर में कोई भी, अ, दूसरा करेक्टर इन्वॉल्व नहीं हो रहा, तो वो करेक्टर लाइफ टाइम चलता रहता है, मतलब अपन किसी भी करेक्टर को बचा सकते हैं और हाइब्रिड सीड प्रोड्यूस कर सकते हैं। सही बात है। यहाँ पर अपन कह सकते हैं कि अगर बाय चांस किसी प्लांट में हाइब्रिड सीड है और उसमें Apomixis देखने को मिल रही है तो वो हम कह सकते हैं कि वो आगे भी हमें देखने को मिलेंगी। तो Apomixis बिल्कुल ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, ज़रूरी नहीं होता कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही एक तरीका हो। मैंने आपको कई बार बोला है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बहुत रैंडम प्रोसेस है, लेकिन प्लांट के पास अदर ऑप्शंस होते हैं प्रोजेनी को डेवलप करने के, चाहे वो ए सेक्सुअल हो, चाहे वो वेजिटेटिव हो, चाहे माइक्रो प्रोपेगेशन हो, चाहे Apomixis हो। बोलने का तरीका अलग अलग।